हेलो नमस्कार, इस नई वीडियो में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में जैसा कि आपने टाइटल में और थंबनेल में देख ही लिया है कि हम बात करने वाले हैं ESIC UDC, Steno और MTS में आपको किन किन चीज़ों का खास तौर पे ध्यान रखना है, ठीक है, फॉर्म अप्लाई करते समय। तो वही चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों फॉर्म अप्लाई करना हर कोई बताएगा स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे क्या करना है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट बातें हैं जैसे कि रिलेटेड टू Declaration हो गया अपना, ठीक है, थंब थंब इम्प्रेशन हो गया, ठीक है, और फ़ोटोज़ सिग्नेचर आपको कैसे करने हैं, तो वो सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा डिटेल से। तो लास्ट तक जुड़े रहिएगा और जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको आगे भी मिलती रहे। तो गाइस सबसे पहले तो अगर मैं सिलेबस वगैरह की बात करूँ तो ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है चैनल पे, तो आपके लिए दोस्तों वो वीडियो कमेंट कॉलम में पिन कर दूंगा मैं, ठीक है, वहाँ पे क्लिक करके आप वीडियोस देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियो है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं Declaration वगैरह की, जो कैंडिडेट्स नए हैं इस फील्ड में, तो मैं आपको बता दूं कि गाइस आपको क्या करना है कि Declaration को लेकर के काफ़ी सारे कैंडिडेट्स दोस्तों परेशान भी होते हैं और बार बार मैसेजेस भी करते हैं कि Declaration गलत लिख दिया है तो क्या फॉर्म फिर से अप्लाई करना पड़ेगा। तो गाइस अगर आप ये छोटी छोटी चीज़ों में यहाँ पर अगर गलती करेंगे तो फॉर्म आपका रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो क्या क्या किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है दोस्तों वो मैं बता रहा हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लीजिए कि ठीक है, फ़ोटोग्राफ दोस्तों आपकी जो हाइट और लेंथ होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए, ठीक है। हाइट और विड्थ की अगर मैं बात करूँ तो 4.5 इंटू थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। ये दोस्तों आपको यूट्यूब पे बतेरे वीडियोस मिल जाएंगे कि साइज कैसे सेट करें फ़ोटोग्राफ का, ये सिग्नेचर को जो साइज़ है वो कैसे सेट करें, तो काफ़ी सारे वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। तो आप वहाँ पर किसी एक को एक वीडियो को उठा करके आप वो तो जो डेमो वगैरह है वो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट पॉइंट कि आपको सिग्नेचर दोस्तों कैपिटल लेटर्स में नहीं लिखना है, ठीक है। कैपिटल लेटर्स में आपको नहीं लिखना है। जैसा कि आप मान लीजिए कि मेरा नाम है महेश, ठीक है, तो मैं अगर ऐसे लिखता हूँ मेरा सिग्नेचर, ठीक है, तो वो दोस्तों रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपको कैपिटल लेटर्स में सिग्नेचर नहीं लिखना है, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, ठीक है। अब रही बात दोस्तों लेफ्ट थंब इम्प्रेशन की, ठीक है, तो प्रॉपरली दोस्तों स्कैन होना चाहिए, उसमें किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी वड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, और लेफ्ट थंब होना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर दोस्तों एक ये भी है कंडीशन भी, if a candidate is not having left thumb, अगर किसी कैंडिडेट्स का लेफ्ट थंब नहीं है तो वो दोस्तों यहाँ पर राइट थंब को स्कैन कर सकता है, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट हो गया अपना। सिग्नेचर दोस्तों आपको कैपिटल में नहीं लिखना है, पहली बात ये। दूसरी बात दोस्तों हमने थंब इंप्रेशन के बारे में कर ली। तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात हमारी आती है दोस्तों हैंड रिटन Declaration को लेकर के, ठीक है। हैंड रिटन Declaration में ही काफ़ी सारे कैंडिडेट्स गलत करते हैं। तो गाइज आप चाहो तो दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और ये जो हैंड रिटन Declaration है आई, ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, नेम ऑफ the candidate नहीं लिखना है, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद कॉमा लगा करके hereby declare that all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I will present the supporting documents as and when required. तो ऐसा करके दोस्तों आपको वाइट पेपर लेना है, ठीक है। मैं आपको आगे बता रहा हूँ कि कौन से इंक से लिखना है, वो सभी मैं आगे आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलते हैं आगे। तो सबसे पहले दोस्तों अगर बात करें सिग्नेचर की, तो सिग्नेचर आपको कैपिटल में नहीं लिखना है, पहली बात मैंने आपको पहले ही बताया। यहाँ पर दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि the applicant has to sign on white paper with black ink pen. तो आपको सिग्नेचर करते टाइम दोस्तों ब्लैक इंक का यूज़ करना है, ठीक है। ये वाइट पेपर लिया आपने, उस पर ब्लैक इंक से आपको सिग्नेचर करने हैं और कैपिटल में नहीं होने चाहिए, एक बार फिर आपको बता दूं। फाइल टाइप जो है वो दोस्तों जेपीजी या फिर जेपीजी होना चाहिए, और जो फाइल साइज़ है वो आपका 10 से 20 के बी होना चाहिए, ठीक है। ये सिग्नेचर दोस्तों हमारा कंप्लीट हो गया। बात कर रहे हैं दोस्तों लेफ्ट लेफ्ट थंब इंप्रेशन की। तो यहाँ पर दोस्तों ये दे रखा है कि the applicant has to put his left thumb impression on a white paper. White paper लेना है दोस्तों आपको, और उस पर ब्लैक या फिर ब्लू, इन दोनों से आप थंब कर सकते हैं और फिर उसको स्कैन कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों ये दे रखा है कि जो फाइल टाइप है वो जेपीजी या फिर जेपीईजी होना चाहिए, और फाइल साइज़ दोस्तों 20 से 50 के भी यहाँ पर मेंशन की गई है, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट बातें हो गई सिग्नेचर और लेफ्ट थंब के बारे में। अब बात कर ले दोस्तों हैंड रिटन Declaration के बारे में, ठीक है। तो गाइज वहाँ आगे क्या लिख रखा था कि जो कहाँ गया वो, ये रहा hand written, hand written declaration on a white paper with black ink. तो गाइज मैं प्रेफर आपको यही करूँगा कि आपको ब्लैक इंक से ही लिखना है। यहाँ पर दोस्तों ब्लू भी लिख दिखा हुआ आपको मिलेगा, लेकिन ब्लू से मत करिएगा, आप ब्लैक से ही करिएगा, ठीक है। तो हैंड रिटन Declaration में दोस्तों आपको कैपिटल लेटर्स का यूज़ नहीं करना है। जैसा दोस्तों यहाँ पर ये दिया हुआ था वैसा ही आपको हैंड रिटन Declaration लिखना है। इसमें कहीं भी दोस्तों आई के अलावा आप कहीं भी देखोगे तो आपको कोई भी कैपिटल लेटर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप अपना नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा दोस्तों, ऐसे M A H E S H ऐसे करके आप नाम लिख दीजिएगा यहाँ पे, और फिर कॉमा लगा करके here by declare that से स्टार्ट करके यहाँ पर आपको रिक्वायर्ड तक लिखना है, ठीक है।
तो वो लिख लिया आपने वाइट पेपर पे, ब्लैक इंक से लिखना है, ठीक है, और फिर उसको स्कैन करके अपलोड करना है। Hand written declaration should not be written in capital letters, बात कर ली हमने, ठीक है। The applicant has to write the declaration in English clearly, clearly दिखना चाहिए दोस्तों इंग्लिश के अंदर वो, ठीक है, on a white paper with black ink, blue ink से नहीं करना है, ठीक है। The hand written declaration should be of the applicant and not by any any other person. तो गाइस कैंडिडेट जो इस फॉर्म को अप्लाई कर रहा है और अगर किसी दूसरे से लिखवा करके वो अपलोड कर रहा है तो वो गलत बात है दोस्तों। आपको खुद की हैंड राइटिंग लिखनी है और हैंड रिटन, हैंड रिटन का क्या मतलब होता है कि खुद का लिखा हुआ, ठीक है, तो खुद आप लिखिए और फिर उसको अपलोड कीजिए, न कि किसी दूसरे का उठा के और चेप दिया आपने, फिर आगे दिक्कतें होंगी दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद फाइल टाइप की अगर बात कर ले तो यहाँ पर भी जेपीजी और जेपीजी, ठीक है, और साइज़ की अगर बात कर ले तो 50 के बी से 100 के बी की, ठीक है। अब हमारा हैंड रिटन Declaration हो गया, थंब इंप्रेशन हो गया, सिग्नेचर हो गया। Photo का हमने दोस्तों यहाँ पर देख लिया डायमेंशन क्या है कि हाइट और विड्थ हमने देख ली 4.5 इंटू 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। अब एक चीज़ और है दोस्तों इम्पोर्टेंट कि आपको जो Photo है दोस्तों वो कलर्ड में होनी चाहिए, ठीक है। बैकग्राउंड आपका वाइट होना चाहिए और पूरी कलर्ड में, जैसे नहीं कोई black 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 and white उठा करके चेप दिया आपने, ठीक है, वो नहीं नहीं माना जाएगा। अब दोस्तों क्या करना है कि मोटा मोटी हम देख लेते हैं कि हमने क्या क्या देखा कि हमने फ़ोटोग्राफ देखी, ठीक है। फ़ोटोग्राफ एकदम ऐसा ही आप मान लीजिए कि मतलब सिंपल ये भाई जैसा दिख रहा है उसी हिसाब से आपकी फ़ोटोग्राफ जो है वो अपलोड होनी चाहिए, कलर्ड पिक्चर होना चाहिए, ठीक है। सिग्नेचर दोस्तों ब्लैक इंक से होनी चाहिए वाइट पेपर पे, और इसका साइज़ आप देख सकते हैं 10 से 20 के बी। और इसी तरह से दोस्तों आपको लिखना है हैंड रिटन Declaration और 50 से 100 के बी उसकी साइज़ होनी चाहिए, ब्लैक इंक से आप लिखिएगा, ठीक है। और लेफ्ट थंब इंप्रेशन आप देख सकते हैं कि 20 से 50 के बी, ठीक है। इसी प्रकार से आपको स्कैन करना है, ब्लैक से भी हो सकता है, ब्लू से भी हो सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो गाइस अगर इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके ESIC UDC, Steno और MTS में कहीं फॉर्म में गलती नहीं होने वाली है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि आप गलत ना करें, ठीक है, और आपका फॉर्म जो है वो सही से अप्लाई हो जाए। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को दोस्तों इसके अलावा भी और काफ़ी सारे डाउट्स होंगे, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। इस इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी आप जुड़ सकते हैं, पर्सनली आप मुझे मैसेज कर सकते हैं दोस्तों अगर आपका कोई डाउट है, ठीक है। और मुझे अगर उचित लगा तो मैं उसके ऊपर वीडियो भी बनाऊंगा एक, तो जुड़े रहिएगा दोस्तों चैनल से, और आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। सिलेबस वगैरह के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, चैनल पर वीडियोस आपको मिल जाएंगे, या फिर इस जो वीडियोस हैं दोस्तों वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, have a nice day guys.